आफे आपके पास माạिक कासेटप बढ़िया है तो आप कोईज भी काम कर सकते हैं कोईज भीना टेंसन के अगर मायक कासेटप आपका अच्छा नहीं है ताप कुछ भी नहीं कर सकते हैं आपका विदियो का क्वालिटी कितना भी अच्छा रहा धिर जैसा कि आप सामने देख रहे हैं हमारे सामने EKG लिखा हुआ है और EKG का मतलब आप लोग समाच चुके होंगे कि यह सैमसंग से है क्योंकि सैमसंग का एक earphone आता है यह पता होगा कि मोटो ब्लगिंग में सबसे दा मेन भूमी का जो यह फिर पहले होता है वह हमारे माइक और वीडियो क्वालिटी आप कीतना वी अच्छा दे कीतना भी अच्छा दे लेकिन अगर आपका वाइस का अच्छा नहीं रहे गा तो लोग आपका वीडियो को उच नहीं करेंगे जैसा कि मेरे साथ पहले होता था लेकिन अब मेरे साथ थोड़ा बहुत इंप्रूब किये हैं अपने वीडियो के अ आपएक्ष आब को दीखाते हैं कि कैसे आब लोग भी इंप्रोश कर सकते हैं सस्तर साब्ड रहे सेटप से से पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखा दूं कि पहले जो मैं माइक यूज करता था वो भी एक हेड़फोन ही था सैमसंग का तो उसमें क्वालिटी जो वाइस का है वह हम एड कर देंगे वीडियो में किस तरह का आता था हो सके मुझे सेट अप करने हमानिन और फिरो सपोर्ट है कि उसमें जो है आता है तो में आवाज सही नहीं आता था मेरा वाज स्था आता है जोटा साइक मांट का इंध्यप्टर धर्या सौरी टाइपocybnसी तो 3.5 युट वाला जो कि हमिन्ना तो सामने आपको दिख रहा होगा कि सैमसंग का जो छोटा वाला कीपैड में मोबाइल में जो आता है वही वाला हैटफोन देखिए यहां पर लंबा सतार भी लटक रहा है तो चलिए हम लोग मिलते हैं आप बाइक पे और यहां से हम लोग चलते हैं और माइक का जो आपको यह नोटिस करना है कि आपको बाइक का आवाज और यह क्या था बहुत बड़ा गढ़ा देख सकते हैं कि यहां पर रोड नहीं यह गढ़ा रोड के बीच में ऐसा है जो कि बहुत ही खतरनाक था पाता भी नहीं चला है तो जो अभी आप पीछला जो आडियो सुन रहे थे और वीडियो का क्वालीटी देख रहे थे वो डिजिए यह स्मो बड़ा है और मतलब इसमें मैनुवली हम वाइस का क्वालीटी को इंप्रूब मतलब बला सकते हैं आवाज और कम भी कर सकते हैं डेसीबल को तो अभी जो हमारा डेसीबल है वह हमारा प्लस फाईब है किस तरह का आवाज आ जा रहा है आप लोग बताएए को में ज्यादा हुआ रहा है या फिर बाइक का आवाज और मेरा वाज ट्रॉपर आ रहा है या फिर ज्यादा विंड आ रहा है या फिर मेरा आवाज कटके आ रहा है मतलब बहुत ज्यादा लाउड आ रहा है तो बताईएगा आप लोग थोड़ा सा बाई खीचते हैं उसके बाद बताते ह आप लोग आवाज कैसा आवाज आता है देखते हैं विंड बहुत कैसा तेज है अधिन लोग अबाई जो है और इस तरह का आवाज आ रहा है आप आप आई आप आपको अगर विंड जादा आएगा तो इसको भी कम किया जातक है है जो कि बाहर था मतलब की बहुत जादा विंड आ रहा था तो अभी अंदर के तरफ किये हैं अभी किस तरह का आवाज ले रहा है पता चलेगा थोड़ा भाई खीचके भी देख लेते हैं अभी हम लोग का वाई जो है वह वह सेवेंटी पर चल रहा है कि इस तरह का आवाज आ रहा है अगर आपके पास माइक के सेट आप बढ़िया है तो आप कोई भी काम कर सकते हैं कोई बीना टेंसन के अगर माइक का सेट आप आपका अच्छा नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं आपका वीडियो का क्वालिटी कितना भी अच्छा रहा है फिर भी तो इसलिए फर्स्ट आप लोग का माइक का सेट आप जरूरी है मैंने इतने सारे यूटूब पे वीडियो देखे इतने सारे कि मैं बता नहीं सकता मैंने उसी चकर में एक हेलमेट भी बरबाद क आज हम देख रहे हैं कि मेरे हिसाब से ऐसा लग रहा है कि आज का जो सेट आप है वह हो जाएगा क्योंकि अभी मैं रुप-रूप के थोड़ा-थोड़ा दूर पर सुन रहा हूं अपने वोईस को तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नहीं वोईस का क्वालेटी सही है और गाई तो इस बर जो हमारा सेट अप है वह हमारा देख सकते हैं कि डीजिए उसमें एक्षन कैमरा के कितना अच्छा क्वालिटी है एप का इसका कि सामने एप भी दिखा रहा है कि यहीं एप में वीडियो सूट हो रहा है चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और अभी जो हम लोग अभी वाइजर ओपन है वाइजर डाउन करते हैं और अभी डेसिबल हम कम किये हैं तो इसमें थोड़ा वाइज का क्वालिटी ज्यादा मितलब की दवा हुआ आ रहा होगा विंड भी थोड़ा कम आ रहा होगा मेरे एकॉर्डिंग क्यूंकि जो डेसिबल का साउड अगर सब्सक्राइब करेंद। आप लोगने के सब्सक्राइब करता है। masking अभी हम लोगे में सेट अपना चेंज कीया हैं अभी में लोगने मितलब के डेशिबल को माइनस नगां कर दिये और अब इस तरह का व्लग है Venezuela नहीं दोग तो अभी हम लोग का बाइक जो है अंड्रेट पर चल रहा है और अंड्रेट पर चलाने पर थोला मतलब की विंड बहुत ज्यादा रहे हैं हेल्मेट में भी विंड आ रहा है अगर आपको बनियाफ वाइस का क्वालिटी चाहिए तो आपको हेल्मेट भी अच्छा वाला करना पड़ेगा हम तो वेगा का एलमेट रखे हैं जैसे आप लोग को पाता होगा अगर आपको अच्छा वाइस का क्वालिटी चाहिए तो आपको एक अच्छा वाला हेलमेट भी लेना पड़ेगा जिसमें पैडिंग थोड़ा हेवी हो और नीचे चीन के साइड भी आपको विंड बहुत रेर ही विंड आपको कभी कदल आएगा वह भी हाइश्पीड वे और विंड जब जादा रहेगा तो वरना नहीं आएगा जैसा कभी हम चला रहे हैं नॉर्मल इस्ट पर पता नहीं चलेगा अराम से आप चला सकते हैं बाइक को बीना कोई टेंसन के यहीं अगर आप हाइश्पीड पर चलते हैं तो थोड़ा विंड ज्यादा है क्योंकि हेलमेट के अंदर ही विंड जाने लगेगा तो फिर कितना भी अच्छा माइक हो काम नहीं करेगा समझ में आ रहे हैं आप लोग को लाकि ओवरॉल जो हमारा माइक से रिलेटेट वीड लेंड बैबाई जैसी आराम